हेलो फ्रेंड्स, आप सबका the guide youth channel पर स्वागत है। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं 1535 असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी हरियाणा में आने वाली है। इससे related notification Haryana public service commission ने अपनी वेबसाइट पर डाला हुआ है, लेकिन फुल डिटेल नोटिफिकेशन नहीं है। अभी बस ये बात बताई गई है कि यहाँ पर जो भर्ती आने वाली है उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, लाइक कि एलिजिबिलिटी क्या होगी, सिलेबस क्या होगा, पैटर्न क्या होगा एग्जाम का, या सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, किस बेसिस पर फाइनली 1535 जो असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती आई है इसमें लोग सेलेक्ट किए जाएंगे, एग्जाम में टाइम कितना होगा, क्या निगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, और किस लैंग्वेज में क्वेश्चन पेपर पूछा जाएगा, और इन the last कि किस सब्जेक्ट में कितनी सीट आई हुई है। साथियों, हरियाणा की दृष्टि से और वर्तमान में इतनी भयंकर बेरोजगारी है, इसको देखते हुए अगर ये देखा जाए तो 1535 एक बहुत ही अच्छी खासी संख्या में ये नंबर ऑफ सीट्स हैं ए ग्रेड की जॉब के लिए, असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब के लिए। चलिए साथियों, इस वीडियो में हम इन सभी चीज़ों पर डिटेल में बात करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें। चलिए साथियों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसका कि हेडक्वार्टर पंचकुला में है, यहाँ पर ये बात आई है कि जो कॉलेज कैडर में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भर्ती आनी है, जो कि हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट हरियाणा का है, उसके थ्रू आती है। इसके बारे में एग्जाम पैटर्न और सिलेबस सब कुछ यूनिवर्सिटी के आ, जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके लिए, उनके कॉलेजेस के लिए जो अपॉइंटमेंट होने हैं उसका सिलेबस और पैटर्न सब कुछ कमीशन की वेबसाइट पर डाल दिया गया है। चलिए साथियों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी की। साथियों, कहीं भी असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जो यूजीसी का मापदंड है उसके अकॉर्डिंग आपका मास्टर डिग्री और मास्टर डिग्री में आपका 55% मार्क्स, यदि आप you are category से बिलोंग करते हैं तो, एंड यदि आप ओबीसी एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 55% में से 5% और लेस करके यानी कि 50% मार्क्स होना ज़रूरी है। और इसके साथ ही साथ आपका नेट क्वालिफाई होना चाहिए, यानी कि साथियों आपका पीजी प्लस नेट होना चाहिए। अगर किसी स्टेट में वहाँ पर जो स्टेट है अगर वो स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट लेता है तो वह भी वैलिड होगा, लेकिन स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट केवल उसी स्टेट में वैलिड होता है जिस स्टेट में वो कंडक्ट करवाया जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे साथियों। और एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि जो लोग भी, या क्योंकि हरियाणा राज्य की नौकरी है, स्टेट गवर्नमेंट की सर्विस है, तो जो लोग भी आउटसाइड ऑफ the Haryana के होंगे, जो हरियाणा के निवासी नहीं होंगे, वे सभी लोग केवल जनरल में काउंट किए जाएंगे, यूआर में ही काउंट किए जाएंगे, वे ओबीसी एससी एसटी में काउंट नहीं किए जाएंगे। क्योंकि रिजर्वेशन पॉलिसी का ये रूल होता है कि यदि स्टेट गवर्नमेंट की अगर जॉब है तो अगर आप किसी अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, अदर स्टेट से अगर बिलोंग करते हैं तो आप वहाँ पर यूआर में केवल काउंट होंगे। इस चीज़ का ध्यान रखेंगे साथियों। तो एलिजिबिलिटी की बात हो गई कि आपका यूजी नहीं पीजी, पीजी और प्लस नेट होना चाहिए या सेट होना चाहिए। तो हरियाणा में सेट का एग्जाम नहीं होता है तो इसलिए नेट ही काउंट होगा। साथियों, सिलेबस के बारे में हम लास्ट में बात करेंगे क्योंकि वो कमीशन की वेबसाइट पर दिया हुआ है, वहाँ से आपको जिस सब्जेक्ट का सिलेबस डाउनलोड करना है आप देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की। साथियों, एग्जाम में टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, जिनमें कि नाइन्टी क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट के होंगे। सपोज that आप हिंदी से देना चाहते हैं या चाहती हैं तो हंड्रेड में से नाइन्टी क्वेश्चन हिंदी के होंगे। वैसे ही जिस सब्जेक्ट में भी आप देना चाहते हैं, पॉलिटिकल साइंस या संस्कृत या हिस्ट्री या इंग्लिश, तो वो आपके ऊपर है। और टेन क्वेश्चन होंगे जो कि जनरल अवेयरनेस यानी जी के जी एस से होंगे, रीजनिंग से होंगे, तो ये बहुत आसान होंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो द मेजर थिंग is कि आपको अपना सब्जेक्ट पर फोकस करना है, सब्जेक्ट ही आपका डिसाइडिंग फैक्टर होगा। और एग्जाम के लिए जो टाइम है वो टू आवर्स का होगा और सारे क्वेश्चन इक्वल मार्क्स के होंगे, यानी कि वन वन मार्क्स के ही होंगे या फोर मार्क्स के, ऐसा अभी बताया नहीं गया है, लेकिन सारे क्वेश्चन इक्वल मार्क्स के होंगे। और एक चीज़ यहाँ पर जो थोड़ी न्यू है, जो कि अदर जगह नहीं होता है, वो ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर ऑप्शन में टोटल फाइव ऑप्शंस होंगे। एक क्वेश्चन में फाइव ऑप्शन और फोर जो ऑप्शंस होंगे स्टार्टिंग के, वे सारे ऑप्शन आपके क्वेश्चन के आंसर होंगे, उनमें से कोई एक ऑप्शन चूज करना होगा। और पांचवा ऑप्शन होगा कि आप कोई भी ऑप्शन यानी कि इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना नहीं चाहते हैं, इस बात का ध्यान रखना है। यहाँ पर अगर आप पांचवें ऑप्शन को भी चूज नहीं करते हैं तो फिर आपका आंसर गलत माना जाएगा। और यहाँ पर जो निगेटिव मार्किंग की बात की गई है, पेनाल्टी वन फोर्थ होगा, यानी कि अगर एक क्वेश्चन एक मार्क मार्क्स का है, एक नंबर का है, एक मार्क का है, तो one by fourth negative marking हो जाएगी आपको। तो इसमें निगेटिव मार्किंग का ध्यान रखना है। और जो चौथा बात कही गई है ना, फोर्थ, कि आपको फिफ्थ क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना है, तभी आपका माना जाएगा कि आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करना चाहते हैं। आप कैंडिडेट चाहता है कि वो इस क्वेश्चन को लीव कर दे, छोड़ दे या अनअटेम्प्टेड रख रहने दे, इस चीज़ का ध्यान रखना है। चलिए साथियों, और यहाँ पर इसी के बारे में एक छठवां में बात कही गई है कि अगर आप अटेम्प्ट नहीं करते हैं पाँचवां तो आपका पेनाल्टी मिल जाएगा। जो लैंग्वेज होगा वो होगा बाईलिंगुअल, यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये पेपर आएगा, इस बात का ध्यान रखना है। और जो आठवीं बात है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, इसको ध्यान रखना है कि जो सिलेक्शन प्रोसीजर होगा वो क्या होने वाला है। साथियों, जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो ये है कि आपका रिटेन जो एग्जाम होने वाला है, जो कि एमसीक्यू टाइप का होगा, उसका जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी सिलेक्शन की, उसमें 87.5% वेटेज होगा और जो इंटरव्यू होगा वो 12.5% के वेटेज का होगा। इस चीज़ को साथियों ध्यान रखना है, यानी कि written is the main deciding factor. और मिनिमम एलिजिबिलिटी क्या होगी कि आप इंटरव्यू में जाएंगे, कम से कम आपको रिटन जो आपका एग्जाम होगा जिसमें हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे उनमें से फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपको करेक्ट करना है। साथियों, हरियाणा का जो पेपर है वह आसान होता है, बहुत टफ नहीं होता, लेकिन निगेटिव मार्किंग है, इसका ध्यान रखते हुए आपको जितना क्वेश्चन आता है उतना ही करना चाहिए और इसके बेस पर आपको सिलेक्शन मिल जाएगा। तो ये है साथियों, ये बीस दिसंबर को ही नोटिफिकेशन आया हुआ है और जो डिटेल नोटिफिकेशन है बहुत जल्दी ही इसी मंथ में, अदरवाइज जनवरी में तो नोटिफिकेशन आ ही जाएगा, आपका फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएगा। चलिए साथियों, अब हम जानते हैं कि सब्जेक्ट वाइज कितनी वैकेंसी है, ताकि सबकी जिज्ञासा भी होती है कि मेरे सब्जेक्ट में कितनी वैकेंसी है। सब्जेक्ट वाइज वैकेंसी के बारे में हम डिटेल में देखते हैं। साथियों, यहाँ पर स्क्रीन पर जो दिखाई दे रहा है यह subject wise Haryana public service commission के थ्रू जो भर्ती आनी है असिस्टेंट प्रोफेसर की, उसके लिए यहाँ पर आप सब्जेक्ट कुछ देख सकते हैं, जिनमें कि सबसे अधिक जो सीट आई है आप इंग्लिश में देख सकते हैं कि सात सौ चौदह, सेवन हंड्रेड फोर्टीन सीट्स हैं। बॉटनी में वन हंड्रेड फोर्टी फाइव, ये कैटेगरी वाइज है, आप देख रहे हैं, और ये हॉरिजॉन्टल है। हॉरिजॉन्टल का मतलब साथियों ये होता है कि जो टोटल सीट है उनमें ही, इस बात को ध्यान देना है। तो ये भी जो, अ, पी डब्ल्यू डी का भी रिजर्वेशन होता है ये हॉरिजॉन्टल ही होता है, इस बात को आप ध्यान देंगे। हरियाणा में कई टाइप के, अ, S C, S T, O B C की भी कैटेगरी होती है, तो उसी के बारे में हॉरिजॉन्टल की बात की गई है। और जो अदर स्टेट के आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, सपोज that आप यूपी से हैं, यूपी में आप ओबीसी या एसटी या एसटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, तब भी आप हरियाणा में जा कर के जनरल में काउंट हो जाएंगे, इस बात का ध्यान रखें। अदर स्टेट में जा कर के आप उस स्टेट में किसी भी प्रकार का रिजर्वेशन नहीं ले सकते, वहाँ पर आप जनरल में काउंट होते हैं। ये रिजर्वेशन पॉलिसी का रूल होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट की जो जॉब होती है वो ऑल इंडिया किसी भी स्टेट में हो, वहाँ पर जो रिजर्वेशन पॉलिसी लागू होती है वो होती है, लेकिन आप स्टेट गवर्नमेंट में जाकर के केवल जनरल में काउंट होते हैं, इस बात का ध्यान रखना है। साथियों, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसे ही फिजिकल एजुकेशन में वन वन नाइन सीट है, पॉलिटिकल साइंस में वन फोर फाइव सीट है। ये बहुत अच्छी खासी संख्या में सीट कही जा सकती है साथियों हरियाणा की दृष्टि से। ऐसे ही आप अपने सब्जेक्ट में देख सकते हैं, साइकोलॉजी में एक सौ बीस सीट है, संस्कृत में चालीस सीट है, पंजाबी में थर्टी एट सीट है और जूलॉजी में आप देख रहे हैं वन ट्वेंटी फाइव सीट है। टोटल मिलाकर के पंद्रह सौ पैंतीस सीट हो गई, इसमें कि सात सौ अड़सठ सीट जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए तीन सौ छः, एससी के लिए दो सौ ग्यारह, एसटी के लिए नाइन्टी सिक्स। तो इस प्रकार से साथियों आप देख रहे हैं कि जो सबसे अधिक संख्या आई है वो इंग्लिश में आई है। इंग्लिश में तो एकदम बाहर है, आप देखिए कितना ही शानदार, इतना शायद किसी भी स्टेट में भर्ती नहीं आती है। सात सौ चौदह नंबर ऑफ सीट्स हैं टोटल। तो ये है साथियों आपका subject wise distribution of the seat. तो आप अपने सब्जेक्ट की सीट जान लिए। अब चलिए साथियों हम लास्ट में जान लेते हैं सिलेबस। सिलेबस आपको कैसे पता चलेगा कि आपका सब्जेक्ट का सिलेबस क्या है। दोस्तों सिलेबस के लिए आपको हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की जो वेबसाइट है इस पर आप जाएंगे।
फिर आप यहाँ पर होम पेज पर हैं, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट के होम पेज पर हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट लिंक दिया हुआ है इसको आप देखिए और यहाँ पर आपका सिलेबस लिखा हुआ है। साथ ही जो एडवर्टाइजमेंट है, अनाउंसमेंट है, वो सारी चीज़ें अलग-अलग हैं, उसमें आपको ध्यान नहीं देना है। अभी हमको देखना है सिलेबस। सिलेबस पर हम क्लिक करेंगे साथियों। सिलेबस पर क्लिक करने के बाद जो सिलेबस में है यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम के लिए अलग-अलग सिलेबस दिया हुआ है। यहाँ पर आप जब नीचे जाते हैं तो यहाँ पर आप देखिए दिया हुआ है detail syllabus for the post of assistant professor college cadre, यानी कि हरियाणा में जो बहुत सारी स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं और उनके जो कॉलेजेज हैं उनमें असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए ये सिलेबस है जो कि Haryana public service commission exam लेता है। उस पर इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको सब्जेक्ट वाइज मिल जाएगा साथियों। यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर लिखा हुआ है click on the subject for view the syllabus. यहाँ पर इतने सब्जेक्ट हैं साथियों, यहाँ पर कि हरियाणा में असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब आती रहती है। तो यहाँ पर जिस भी सब्जेक्ट का आपको डाउनलोड करना है वहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो वो सब्जेक्ट का आपको डिटेल सिलेबस डाउनलोड हो जाएगा पीडीएफ के फॉर्म में। साथियों एक बात यह है कि कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पर सिलेबस दिया हुआ है, लेकिन एडवर्टाइजमेंट में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की कोई सीट नहीं आई हुई है। तो ऐसे कुछ सब्जेक्ट हो सकते हैं साथियों, क्योंकि उन सब्जेक्ट्स में हरियाणा के कॉलेजेज में कोई भी वैकेंट सीट नहीं है, तो इसलिए उसके बारे में कोई भी इनटेक यानी कोई भी सीट नहीं आई हुई है। तो इस प्रकार से साथियों ये जो सीट आने वाली है इसके लिए आपको प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि आप रिटर्न में बहुत अच्छा कर जाते हैं तो आपका काम आसान हो जाता है, आपका सिलेक्शन पक्का हो जाता है। चलिए साथियों, हरियाणा से रिलेटेड या किसी भी स्टेट से रिलेटेड जो आपको असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब है या हायर एजुकेशन की बात है, आपको कोई जानकारी चाहिए इस वीडियो के बारे में, अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हम रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे। इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं ताकि ये इन्फॉर्मेशन सभी तक पहुंच सके। ओके दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।